Ram Ram. अगर किसी government job की तैयारी कर रहे हो या फिर कुछ भी बिजनेस कर रहे हो या फिर किसी भी फील्ड में तुम कुछ भी काम कर रहे हो, मेरी एक एडवाइस तुम्हें हमेशा काम आएगी और वो है लगातार करते रहो। देखो होता क्या है कि कई बार एक ऐसा पॉइंट आएगा जब तुम्हें चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, तुम्हें लगेगा मेरे तरफ कुछ चीज़ें जा नहीं रही हैं या फिर मेरे हिसाब से चीज़ें चल नहीं रही हैं, हमेशा लगेगा या फिर कई बार तुम्हें लग सकता है, ये बिल्कुल मतलब नॉर्मल चीज़ है, ये लग सकता है, ठीक है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार हमें करना क्या है वाकई में, क्योंकि यार हमें कुछ चीज़ें समझ में आ नहीं रही हैं, जो चीज़ें हम कर रहे हैं वो हमसे हो नहीं रही हैं, तो करना क्या है। देखो कभी भी अगर तुम मंद बुद्धि हो तो तुम्हारे लिए मेरा वीडियो नहीं है भैया, माफ़ करो प्रभु, बहुत है मंद बुद्धि हो तो फिर क्या कर सकते हैं। अगर थोड़ी बहुत भी बुद्धि है तुम्हारे पास, बादाम वादाम खाए हो बचपन में, तो अगर तुम किसी भी काम को, इस क्यों कहा जाता है किसी भी काम को तुम डिसिप्लिन्ड होकर डेली करते रहो बस, वो इसलिए कहा जाता है कि अगर तुम किसी भी काम को 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल लगातार करते रहते हो तो तुम्हें इसके बीच में जो तुम्हारे बीच तुमसे जो फॉल्ट हो रही है वो तुम्हारे सामने ऑलरेडी आ जाती है। अगर तुम किसी एक काम को 1 महीने लगातार कर रहे हो, ठीक है, तुम डेली डेली अगर गलत भी कर रहे हो, बहुत पॉइंट वाली बात है, अगर तुम डेली डेली वो चीज़ गलत भी कर रहे हो तुम्हें 30वें दिन ये तो समझ में आ जाएगा कि तुमने गलतियां क्या क्या करी हैं और उसके ऊपर तुम सुधार करके अगले महीने ठीक कर सकते हो। अब तुम पढ़ाई कर रहे हो, तुम्हारे एसएससी के 4 एग्जाम नहीं निकले, अब कम से कम एक बार ये बैठ के सोचो कि चारों एग्जाम निकले क्यों नहीं निकले, इनके पीछे रीज़न क्या था, और फिर लग जाओ। इसका मतलब ये नहीं है कि तुम 4 बार फेल हो रहे हो तो तुमने सोच लिया कि तैयारी बंद कर देते हैं या फिर नौकरी मेरे लिए है ही नहीं, वाकई में फिर तो तुम्हारे लिए नहीं है। तो जब भी तुम किसी भी फील्ड में, अब देखो यार एक चीज़ समझो, तुम चाहे sarkari naukri ki taiyyari कर रहे हो, चाहे बिजनेस कर रहे हो, चाहे खुद का कोई भी काम कर रहे हो, फेलियर होते रहेंगे, लाइफ टाइम होते रहेंगे, ठीक है। तो अगर तुम ये सोच के बैठे हो कि तुम पहले बार में तुम फाड़ दोगे, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, चुपचाप बैठो। तो क्या करना है तुम्हें, जब भी तुम लगातार फेल हो रहे हो किसी भी चीज़ में, किसी भी फील्ड में फेल हो रहे हो, तो एक चीज़ को हमेशा दिमाग में रख लो कि जब भी फेल होते हो तो रुकना नहीं होता है। थोड़े देर का कॉमा लगाएंगे हम, फुल स्टॉप नहीं लगाएंगे, समझो बात को। कॉमा लग सकता है, कॉमा का मतलब क्या होता है, 2 दिन का ब्रेक, 4 दिन का ब्रेक, हफ्ते भर, 10 दिन, 15 दिन, ये ब्रेक चल सकता है। लेकिन अब तुम सोचो फुल स्टॉप, उस नौकरी की हुई तैयारी ही बंद कर दो, तो फिर तुमसे बड़ा बेवकूफ़ कोई नहीं, क्योंकि तुमने जब 3 साल उसमें खपा दिए हैं, दूसरी फील्ड में जाओगे, जीरो से शुरू करोगे, फिर से 3 साल वहीं पहुंचोगे, मतलब क्या है, बराबर रहोगे, फिर 6 साल बर्बाद। इससे अच्छा ये है जो भी काम कर रहे हो, जिस भी फील्ड में हो, तुम तैयारी कर रहे हो नहीं कर रहे हो, डजेंट मैटर, तुम जिस भी फील्ड में हो उस फील्ड में लगे रहो, बस किसी भी तरीके से बस लगे रहो, हटो नहीं। क्योंकि कई लोगों को जो करते रहे लगातार 4 साल उनकी फील्ड में कुछ नहीं हुआ और 5वें साल इतना ज़्यादा ग्रो कर गए, वो 4 साल सब वसूल हो गए। तो कहने का मतलब ये है, एक समराइज जो हम एक चीज़ तुम्हें बता दें कि अगर तुम्हें कोई भी चीज़ चाहिए उसमें बस लगे रहो डेली बेसिस पे, यकीन मानो वो चीज़ें मिल जाएंगी। लेकिन हाँ टाइम लगेगा, देखो टाइम लगेगा, और टाइम इस बेसिस पे लगता है कि तुम कितनी जल्दी अपनी गलती समझ पा रहे हो। अगर तुम्हें लग रहा है कि तुम जो कर रहे हो सब सही है, तुम ब्रह्मा हो, इसलिए तो तुम्हें तो फिर 10 साल लग जाएंगे, उसमें तो कोई रीज़न है ही नहीं। लेकिन अगर तुम्हें वाकई में रियलाइज़ हो रहा है कि तुमसे गलतियां क्या हो रही हैं, तब यकीन मानो तुम्हारा एग्ज़ाम हो चाहे कुछ भी हो, आराम से क्लियर हो जाएगा। Ram Ram, जय हिंद।